Students, open your textbook, page number 79, chapter 13, आज़ाद पक्षी। ये एक प्रेरक कहानी है। इस स्टोरी में एक राजा थे, उनका नाम नरसिंह था। वे बड़े ही दयालु और न्यायप्रिय थे, यानी कि वो बहुत ही दयालु थे और उनको न्याय जो था वो बहुत पसंद था। उनकी एक गुड़िया सी प्यारी बेटी थी जिसका नाम था रूपा। राजकुमारी रूपा को बस एक ही शौक था और वह था पक्षी पालने का। मैना, बुलबुल, कोयल जैसे अनेक पक्षियों को उसने पिंजरे में बंद करके रखा था। हालाँकि रूपा पक्षियों के खाने पीने और उनकी सेहत का हमेशा ही ख्याल रखती थी, मगर कभी-कभी जब वह पढ़ने लिखने अथवा खेलने कूदने में मस्त हो जाती तो वह पक्षियों के खाने पीने का ठीक से ध्यान नहीं रख पाती थी और इसी लापरवाही के चलते कई पक्षियों ने समय से पहले दम तोड़ दिया। लापरवाही यानी कि केयरलेस, उसके इस केयरलेस के कारण कई पक्षियों ने टाइम से पहले ही दम तोड़ दिया, यानी कि वो मर गए। पक्षियों की मौत का समाचार सुनकर राजा नरसिंह अंदर ही अंदर तिलमिला उठते थे। जब भी राजा नरसिंह को ये न्यूज़ मिलती कि पक्षी मर गए हैं तो उनको अंदर से बहुत दुख होता था, यानी कि वो बहुत दुखी हो जाते थे। उन्होंने कई बार रूपा को समझाया भी था कि वे पक्षियों को आज़ाद कर दे, मगर रूपा जो थी वो अपनी जिद पर ही अड़ी रहती, जिससे नौकरों को उसकी पसंद के पक्षी पकड़कर लाने ही पड़ते थे। एक दिन रूपा अपने दोस्तों के साथ गुड्डा गुड़िया के खेल में मस्त हो गई और इधर मैना और तोते ने भोजन पानी की कमी से तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। यानी कि भोजन पानी की कमी से, मतलब रूपा तो अपने फ्रेंड के साथ खेल रही थी और खेल में इतना बिजी हो गई कि वो भूल ही गई कि पीछे तोता और मैने को खाना भी देना है। और तोता और मैना दोनों ने भोजन पानी की कमी से तड़प तड़प कर दम तोड़ दिया। जब उनको पानी नहीं मिला, खाना नहीं मिला तो वो भूख प्यास से मर गए। और जब ये सब खबर राजा के कानों तक पहुंची तो वे आग बबूला हो गए। आग बबूला हो गए यानी कि उनको बहुत गुस्सा आ गया और उन्होंने मंत्री को बुलाकर कहा, मंत्री जी रूपा को जेल में बंद कर दीजिए। तो मंत्री ने बड़े हैरानी से पूछा, मगर क्यों महाराज? मंत्री ने हैरानी से पूछा, मैं राजा हूँ, ये मेरी आज्ञा है। राजा ने कड़क आवाज़ में कहा, कड़क आवाज़ में यानी कि तेज़ आवाज़ में कहा, गुस्से वाली आवाज़ में कहा। तो मंत्री डर के मारे चुप हो गया और राजा की आज्ञा से रूपा को जेल में बंद कर दिया गया।
राजा ने उससे बात करने के लिए भी मनाही कर दी, मना कर दिया बात करने के लिए भी। बस दोनों वक्त खाने पीने के अनेक पकवान दे दिए जाते थे। अब दोनों टाइम ही उसको खाने पीने के लिए अलग अलग तरह का खाने पकवान दे दिए जाते थे। तो कई दिनों तक तो रूपा रोती बिलखती रही। उसने खाना पीना तक छोड़ दिया। वह समझ ही नहीं पा रही थी कि किस अपराध के लिए उसे जेल की चार दीवारी में कैद किया गया है। उसको पता ही नहीं चल रहा था कि उसके पापा ने उसको किस अपराध के लिए, किस गुनाह के लिए जेल में बंद कर दिया है। पंद्रह दिनों के बाद राजा ने आदेश दिया, रूपा को मेरे सामने हाजिर किया जाए। अब रूपा को महाराज के सामने हाजिर किया गया और जेल की कैद से रूपा को लाया गया। पिता को देखते ही वह बिलख बिलख पर रो पड़ी, यानी कि बड़ी बुरी तरह से फूट फूट के रो पड़ी। और थोड़ी देर के बाद जब उसके आँसू रुके तो उसने पूछा, पिताजी, आपने मुझे किस अपराध के लिए जेल की चार दीवारी में बंद कर दिया था? तो राजा ने कहा, मैं राजा हूँ, मेरी मर्ज़ी। वाह पिताजी, रूपा ने सवाल किया, आप राजा हैं तो क्या किसी बेकसूर को अपनी मर्ज़ी से जेल में बंद कर देंगे? यानी कि फिर रूपा ने अपने पिताजी से कहा, बोला कि अगर आप राजा हैं तो क्या आप किसी को भी उठा के जेल में बंद कर दोगे? तो फिर राजा ने जवाब दिया, क्यों नहीं? राजा ने जवाब दिया, जब तुम इन बेकसूर पक्षियों को अपनी इच्छा से पिंजरे में बंद कर सकती हो तो क्या मैं तुम्हें बंद नहीं कर सकता? तो रूपा अपने पिताजी की ओर हैरानी से देखने लगी, एकदम सरप्राइज होकर अपने पिताजी को देखने लगी। फिर राजा ने आगे कहा, क्या तुमने कभी सोचा है इन पक्षियों के भी माँ बाप होंगे जिनसे मिलने के लिए ये तड़पती होंगी? क्या ये सभी खेलना, कूदना, फुदकना और उड़ना नहीं चाहती होंगी? क्या इन्हें आज़ादी नहीं चाहिए? तो ये सुनकर रूपा को अपनी गलती के लिए काफ़ी पछतावा हुआ। मतलब अब उसको रियलाइज़ हो चुका था कि वो जो कर रही है वो गलत कर रही है। तो उसने कहा, पिताजी, आपने मेरी आँखें खोल दी। मेरी ही तरह ये पक्षी भी तो पिंजरे में कैद होकर तड़प रहे होंगे। अब रूपा को समझ आ गया था कि जैसे वो जेल की चार दीवारी में तड़प रही थी, ऐसे ही उसने कहा कि मेरी ही तरह ये जो पक्षी हैं ये भी पिंजरे की कैद में, पिंजरे में कैद होकर तड़प रहे होंगे। तो मैंने अपनी ज़रा सी खुशी के लिए इनकी सारी खुशियाँ छीन ली। मैं अब भी इन्हें उड़ाकर पिंजरे से आज़ाद कर देती हूँ और अब मैं कभी भी किसी पशु पक्षी को पिंजरे में बंद नहीं करूँगी और ना ही किसी को दुख दूँगी। तो रूपा ने पिंजरों के बंद दरवाजे खोल दिए। सभी पक्षी चहचहाते हुए नीले आसमान की ओर उड़ने लगे। रूपा और जो राजा थे दोनों मुग्ध होकर एकदम से उन्हें एक टक देख रहे थे। दोनों एक जगह पे खड़े होकर मुग्ध होकर एक टक से, मतलब कि एक नज़र से पक्षियों को उड़ते हुए देख रहे थे। सो स्टूडेंट्स, हमें इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमारी ही तरह पशु पक्षियों को भी आज़ाद रहना अच्छा लगता है।